DBRAIT के बच्चे 10 दिन के बाद फिर से अभी प्रोटेस्ट में बैठे हैं क्योंकि उनका जो डिमांड है एज़ पर देयर रिक्वायरमेंट वो पूरा नहीं हो रहा है। चलिए कुछ बच्चों से बात करते हैं। आपका नाम?
जी मेरा नाम सिद्धार्थ है।
सिद्धार्थ, आप कौन से सब्जेक्ट के हो?
जी मैं सीएससी डिपार्टमेंट से हूँ अभी मैं फाइनल ईयर में हूँ।
फाइनल ईयर में। आप लोग फिर 10 दिन बाद, क्योंकि लास्ट सितंबर सेवनटीन को आप लोग जो है गोल घर के सितंबर सेवनटीन को आप लोग गोल घर के वहाँ पे बैठे थे रात के टाइम अचानक में, और उसके बाद जो है सब कुछ सॉर्ट आउट हो गया था बिकॉज एक दिन पहले मिनिस्टर भी आ रहे थे, आप लोगों को भी आश्वासन मिल गया कि सब कुछ ठीक हो जाएगा। अभी फिर से आप लोग दस दिन बाद फिर से प्रोटेस्ट में बैठे हैं, क्या क्या वजह है इसका?
नहीं उस दिन हम लोग इकट्ठा हुए तो क्योंकि हम जो हम हमारे खिलाफ जो मतलब सर्कुलर मिला था उसमें कोई भी सहमत नहीं था स्टूडेंट। उसमें यही था कि एक तो पहला चीज़ है कि जो भी हम लोग का जब बात हुआ था वीसी से तो ये बात हुआ था कि हम लोग का जो कंडीशन पे एग्ज़ाम नहीं होएगा और हम लोग प्रॉपर अफिलिएशन मिलेगा, लेकिन जो भी सर्कुलर आया था तो वो उसके खिलाफ था। वो उसमें कुछ भी ऐसा मेंशन नहीं था कि कंडीशन उसमें बल्कि कंडीशन मेंशन था और कोर्ट के ऊपर हम लोग अभी जितना भी रिजल्ट है उस पर डिपेंड रहेगा। तो स्टूडेंट इससे एग्री नहीं था तो इसीलिए हम लोग इकट्ठा हुए। तो उस उस दिन सब इतना ही बात हुआ था कि जब तक हम हम हमें कुछ दिन का टाइम दिया कि आप लोग जो भी कोर्ट का रिजल्ट है उस दिन वेट कीजिए मतलब कोर्ट का। तो जब हम लोग भी इंतज़ार किया दस दिन आज उस उसका दिन तो दस दिन हो चुका है, लेकिन कोर्ट का डेट अभी बढ़ा दिया गया है। ऐसा करते रहेंगे तो हम लोग कब तक मतलब सोल्यूशन तो आया ही नहीं अभी भी, वही उतना ही है।
अच्छा, एक बात बताइए, कहीं ना कहीं एक मोर देन वन मंथ हो गया है, टू मंथ के करीब होने चला है, ठीक है? तो फर्स्ट डे जब से आप लोग प्रोटेस्ट के लिए उतरे हैं तब से आप लोग सेटिस्फाइड नहीं हैं, उसके बावजूद भी आप लोगों को अगर कुछ रिटर्न में जिस जिस तरह से आप लोगों का रिक्वायरमेंट है वैसा नहीं मिल रहा है, बट कुछ भी अगर एडमिनिस्ट्रेशन की तरफ से छोटा भी अगर आप लोग को एक आश्वासन मिल रहा है कि हाँ हो जाएगा, या जैसे कि आपने कहा कि आप लोगों का जो है एक बार प्रेस रिलीज़ मिल गया तो आप लोग सेटिस्फाइड हो गए, तो इस तरह से आप लोग कर रहे हैं, क्योंकि ऐसा लग रहा है कि कहीं ना कहीं आप लोग ही अभी फर्मली नहीं खड़े हैं। आप लोगों को थोड़ा सा अगर बोल देते हैं कि हाँ हो जाएगा, आप लोग मान लेते हो, फिर दस दिन बाद या हफ्ते बाद आप लोग प्रोटेस्ट में बैठते हैं, तो आप लोगों को एडमिनिस्ट्रेशन सीरियस क्यों ले?
नहीं हमें हमने कभी माना ही नहीं। हम जब हमारा जब लास्ट टाइम हम यहाँ से हमने स्ट्राइक को रोका था तो एक ही था कि एडमिनिस्ट्रेशन उस टाइम बस हमारा एग्ज़ाम कंडक्ट किया और इतना ही बताया गया कि आप लोगों का जो इतना मांग है सिर्फ मुंह से बोला गया था। तो स्टूडेंट क्योंकि ये बात दोनों तरफ से हुआ तो इसलिए स्टूडेंट एग्री थे कि थोड़ा समय दिया जाए हो जाएगा, लेकिन जब नहीं हुआ तो फिर स्टूडेंट को वापस उतरना पड़ा और वापस से स्ट्राइक ज्वाइन करा, करना पड़ा, क्योंकि बिना सोल्यूशन का कोई स्टूडेंट कंडीशन में एग्ज़ाम नहीं लिखना चाहता।
ओके, कहीं ना कहीं यहाँ पे अभी भीड़ कम दिख रही है। जो जो स्ट्रेंथ आप लोग शुरू में जब इनिशिएट करे थे प्रोटेस्ट तो उ, जो उस वक्त था वो वैसा नहीं दिखाई रहा है। ग्रेजुअली अगर देखा जाए तो आप लोगों का जो स्ट्रेंथ है वो कम हो रहा है। इसको लेके क्या कहना है?
जी मैम, स्ट्रेंथ तो आज ज़रूर कम है, लेकिन बच्चे अभी भी हमारे साथ हैं और और अभी भी हमें सपोर्ट है। कुछ स्टूडेंट कुछ वजह से नहीं आ पा रहे हैं, कुछ जन आएँगे और लेकिन स्ट्रेंथ में कोई कमी नहीं है, अभी भी सब हमारे साथ हैं और अभी भी हम जितने जन भी हैं और और भी बहुत जन हैं जो आएँगे तो सबका साथ है, अभी ऐसा कुछ बात नहीं है।
साथ होना और साथ दिखना है दोनों में बहुत फ़र्क है।
जी मैं
दिख तो नहीं रहा है।
मैम क्योंकि कुछ रीज़न होएगा, आएँगे बहुत जन, क्योंकि बाकी तो मैं कुछ बोल नहीं सकता, आएँगे जरूर।
देखिए, पहले जो प्रोटेस्ट आप लोग करे थे उस वक्त कहीं ना कहीं पेरेंट्स भी, आप लोगों के पेरेंट्स भी आ, साथ में थे और कहीं ना कहीं जो गोल घर में जो लास्ट था वो एक दिन पहले एक मिनिस्टर आने वाले थे, जिस वजह से आप लोगों को जो है आश्वासन दिया गया था कि आप लोग जब मिनिस्टर का एंट्री हो यहाँ पे आप लोग किसी भी तरह का प्रोटेस्ट या किसी भी तरह के धरने में ना बैठे। आप लोगों को लग रहा है क्योंकि DBRAIT में ही उनका फंक्शन था, तो आपको लग रहा है कि उस वक्त आप लोगों को जस्ट वर्बली या जो भी बोला गया था वो सिर्फ इसलिए था कि वो जो मिनिस्टर आकर शांति से यहाँ से चले जाए और यहाँ पे आप लोगों का जो प्रोटेस्ट है वो ना दिखे, उनके नज़र पे ना आए ये चीज़, ऐसा लग रहा है अभी आप लोगों को?
जी ऐसा ही लग रहा है, क्योंकि उस टाइम जब हमें बताया गया तो हमें बस कुछ दिन का टाइम मांगा है कि जो भी कोर्ट का रिज़ल्ट है वो जल्द से जल्द आएगा और आप लोग का ही आएगा, लेकिन हमने इंतज़ार किया और आज भी अभी तक क्या है, जो कोर्ट का डेट है वो भी अभी नवंबर ट्वेंटी फोर्टीन तक बढ़ा दिया गया है। तो अभी स्टूडेंट क्या उतना दिन इंतज़ार करे या उसका आगे भी क्या आएगा किसी को भी कुछ क्लियर नहीं है। तो बिना क्लियरेंस का, बिना किसी गारंटी का स्टूडेंट एग्ज़ाम लिखे तो उसको लास्ट में इसका नुकसान हो सकता है, तो उस इसलिए नहीं लिखना चाहता, इसीलिए हम लोग इसी के खिलाफ यहाँ बैठे हैं।
ओके, कल कल से आप लोग बैठे हैं, कोई छात्र संगठन, कोई पॉलिटिशियन, कोई जो काफ़ी जो एसोसिएशंस काफ़ी गुड जो है आप लोगों को सपोर्ट करने के लिए चल रहे थे काफ़ी दिन, तो ऐसा कोई आप लोगों के पास आए सपोर्ट करने के लिए या बोले कि फिर से हम लोग आप लोग का फुल फ्लेज आप लोग के सपोर्ट में हैं, आप लोग ऐसा कोई कोई अपना कंधा फिर से आप लोग को देने के लिए आए हैं इस बार?
जी नहीं, फ़िलहाल तो अभी हम स्टूडेंट ही एक साथ हैं और जो भी पहले आए थे पार्टीज लोग, उन लोग अभी फ़िलहाल उन लोग क्या किए आइडिया नहीं है, पर यही है कि अभी फ़िलहाल हम लोग अकेले हैं, लेकिन हम लोग अभी भी ऐसा नहीं कि अकेले हैं तो कमज़ोर हैं, अभी एक सब एक साथ हैं और हम अभी भी कोई अगर पार्टी आती है तो हम उनको वेलकम करते हैं कि आइए आप लोग भी सपोर्ट कीजिए, लेकिन सिर्फ दिखावे के लिए नहीं, आप एक्चुअल में कुछ हमें परिणाम दीजिए। तो इसका हम लोग स्वागत तो करते हैं, लेकिन नहीं आने से भी हम लोग लड़ते रहेंगे आगे तक।
अच्छा एक आखिरी सवाल आप बताइए, हमारे द्वीप समूह में दो पॉलिटिकल पार्टी है, एक लीडिंग पार्टी है जो कि जिस जो कि कांग्रेस के एमपी भी यहाँ पे है, प्लस बीजेपी भी है। आपको लगता है कि पॉलिटिकल पार्टी अगर चाहे तो ये मैट, मैटर को जल्द से जल्द सुलझा सकते हैं, अगर चाहे तो? हमारे द्वीप के जो दो पॉलिटिकल पार्टी है, कांग्रेस और बीजेपी, अगर वो चाहे तो सुलझा सकते हैं हायर लेवल पे अगर ये मैटर उठाए तो, लेकिन नहीं हो पा रहा है। कुछ इसको लेके आप कहना चाहें?
जी ज़रूर अगर कोई अगर पॉलिटिकल पार्टी इन्वॉल्व होती है तो ये बात ऊपर तक जाएगा और ये इसका हम लोग असर भी मिलेगा क्योंकि अगर हाई अगर क्योंकि हायर लेवल तक जाएगा तो इस पर काम जल्दी होएगा। अभी क्या है कि जो भी काम हो रहा है एडमिनिस्ट्रेशन के अंडर में हो रहा है और कोर्ट उसमें अपना काम कर रहा है। अगर ये बात अगर हायर लेवल तक जाएगा तो उनका जो अगर इन पे इंटरफेयर रहेगा तो इसमें हम लोग सोल्यूशन जल्दी मिलेगा। तो वो चीज़ अभी तक दिख नहीं रहा है, हम लोग इसी का इंतज़ार कर रहे हैं।
थैंक यू हमसे बात करने के लिए। चलिए चलिए हम मिलते हैं सागर से, जो इस प्रोटेस्ट को डे वन से लीड कर रहे हैं। तो सागर से ही जानते हैं कि आखिर सेवनटीन ऑफ सितंबर के बाद सागर, आप लोग फिर अभी वन वीक के बाद फिर से आप लोग प्रोटेस्ट में बैठे हैं, क्या रीज़न है? उस वक्त आप लोग काफ़ी सेटिस्फाइड थे, गोलघर के वहाँ पे आप लोगों को बोला गया था, कहीं ना कहीं दूसरे दिन मिनिस्टर भी आ रहे हैं, तो क्या कहना है आपको इस बारे में?
दरअसल ये हमारे साथ में बड़ा स्कैम हुआ है, क्योंकि जब तक हमें एश्योरेंस मिला, देखिए पार्टीज़ तो यहाँ पे दो ही है, पौंडीचेरी और कॉलेज DBRAIT DBRAIT मतलब एडमिनिस्ट्रेशन।
ओके।
एडमिनिस्ट्रेशन से हमें एश्योरेंस मिल रहा था। इवन रात को एक डेढ़ बजे जॉइंट सेक्रेटरी सर हमें आके एश्योरेंस दिए कि हो जाएगा, जो भी है पक्ष में हो जाएगा, ये है वो। वाइस चांसलर जी ने बोला कि एश्योरेंस, हमें जब दोनों जगह से एश्योरेंस मिला, हमें लगा कि दोनों का अंडरस्टैंडिंग हो गया है, अभी आगे जाके जो भी है टेबल में सॉल्व हो जाएगा, सॉल्व हो ही चुका होगा, क्योंकि आए थे वाइस चांसलर सर भी आगे गए उसके बाद, लेकिन कुछ ऐसा कुछ हमें दिखा नहीं। उसके बाद जो सोल्यूशन में दिखना चाहिए था वो दिखा नहीं। अभी बोल रहे सब जुडिशरी में है मैटर, हम कुछ नहीं कर सकते सब जुडिशरी में। तो ये दरअसल हमारे साथ में स्कैम ही हुआ था।
सागर, आ, मैंने पहले भी पूछा है, आ, ये मैं ये जानना चाहती हूँ, जब आप लोगों को मालूम है दो मंथ का टाइम हो चला है, ऐसा तो नहीं है कि वन वीक आप लोगों ने शुरू किया और आप लोग को जो है वर्बल एश्योरेंस मिल रहा है। आप लोग दो महीने से लड़ रहे हो अपने लिए, अपने हक के लिए, जो जायज़ मांगे हैं आपके उसके लिए, तो उसके बावजूद आप लोग को जब वर्बल एश्योरेंस मिलता है, आप कैसे मान लेते हो वर्बल एश्योरेंस को?
देखिए मैम, वर्बल एश्योरेंस अभी इतने टाइम तक का हमें एक साइड से मिल रहा था, अभी दोनों साइड से मिल गया था। मतलब वाइस चांसलर जी ने हमसे वीडियो कॉन्फ्रेंस में बात करी, वीडियो कॉन्फ्रेंस में तो हमने देखिए, हमें तो एक आदमी एक गलती करने के बाद में सीखता है, तो हमारा गलती था कि हम उस चीज़ को मान लिए और आगे चल लिए। अभी तो और जब तक का रिटर्न नहीं मिलेगा और कुछ होने वाला नहीं है, और इनसे रिटर्न मिल भी नहीं सकता है। देखिए मैम, ये प्रॉब्लम ना यहाँ से ये खाली कॉलेज की ही प्रॉब्लम नहीं रहा, अब पूरा एडमिनिस्ट्रेशन का प्रॉब्लम रहा। अगर इसको अगर इंक्वायरी प्रॉपर इंक्वायरी हो तो इसमें पूरा एडमिनिस्ट्रेशन भी घेराव में आएगा।
तो अभी आप लोगों का क्या है? आप लोगों का सिर्फ एक डिमांड रहेगा या सेवनटीन के सेवनटीन डिमांड आप फुलफिल करने के लिए अब जिद में रहोगे?
सुनिए, अभी एज ए स्टूडेंट मैं आपको बोलूँगा कि सेवनटीन कंडीशंस देखिए, पौंडीचेरी सेवनटीन कंडीशंस देता है, वो फुलफिल करे या ना करे एडमिनिस्ट्रेशन के ऊपर। केज रिपोर्ट क्या झूठ बोलेगा? केज रिपोर्ट एक ऑफिशियल रिपोर्ट है जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को जाता है। Government of India government of India ही करती है ना जो भी है ऑडिट रिपोर्ट, उसमें भी इनके अगेंस्ट में सब कुछ है, सब कुछ मैं आपको दे दूंगा, आप डिस्प्ले कर सकती है। ये सब कुछ अगेंस्ट होते हुए भी एडमिनिस्ट्रेशन क्यों चुप बैठा है मेरे को समझ में नहीं आ रहा है। और इन सब का पोस्टिंग को लेके हो या एडमिनिस्ट्रेशन का कोई भी काम को लेके हो, जब तक एलजी सर का आदेश नहीं होता तो कुछ नहीं होता। तो इसमें क्या एलजी सर भी मिले हैं, इतने दिन से देख रहे हैं हम, एक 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 महीने से बैठे हैं कंटिन्यू, कुछ नहीं हो पा रहा है। तो अगर इन लोग चाहते हैं इसका सोल्यूशन आए तो एक दिन नहीं चाहिए इनको, यही है, इन लोग नहीं चाहते कि सोल्यूशन चाहिए। तो हम जब तक हम भी बैठेंगे, जब तक है, देखिए जब तक लड़ सकते हैं तब तक लड़ेंगे, और सच्चाई का हमेशा जीत होता है, देखते हैं आगे क्या होता
तो कहीं ना कहीं आपका कहने का मतलब है कि ये जो चीज़ को सॉल्व कर सकते हैं एडमिनिस्ट्रेशन, ये जानबूझ के सॉल्व नहीं करना चाह रहे हैं, आ, किसी एक को प्रोटेक्ट करने के लिए, क्या आप वो कहना चाह रहे हैं?
है। ऑब्वियसली ऑब्वियसली एक को नहीं, सब कुछ सारा गलती सब मिला जुला हुआ है, तो सबको कवर करने के लिए अभी ये सब करना ही पड़ेगा उनको। अभी जैसे देख रहे हैं नेताजी सुभाष चंद्र बोस यूनिवर्सिटी आ गया है, जैसे डीम्ड यूनिवर्सिटी, ये भी कहीं ना कहीं से लिंक्ड है। अगर नया यूनिवर्सिटी आएगा तो पुराना यूनिवर्सिटी का बातचीत खत्म हो जाएगा। तो वो ये ये नहीं चाहते कि पौंडीचेरी से हमें एफिलिएशन हो, वो तो ये चाहते हैं कि डीम्ड यूनिवर्सिटी बना के इन सबको ख़त्म करे।
सागर, और एक चीज़, पौंडीचेरी यूनिवर्सिटी जो है यहाँ पे काफ़ी सारे कॉलेजेस हमारे यहाँ पे चल भी रहा है, आज तक किसी में प्रॉब्लम नहीं हुआ है, सिर्फ DBRAIT के मैटर में ही इशू हो रहा है। तो कहीं ना कहीं आपको लगता है कि एडमिनिस्ट्रेशन की ही लापरवाही है? अगर सारे क्लॉज जो भी डिमांड्स है उसको फुलफिल कर दे कर दे तो यहाँ के बच्चों के लिए भी बेनिफिशियल रहेगा वो।
देखिए, बच्चों के बेनिफिशियल के लिए ही है वो सेवनटीन पॉइंट्स। उसमें प्रोफेसर की बात की, बिना प्रोफेसर का कौन सा कॉलेज चलता है? प्रोफेसर की बात की है, लाइब्रेरीज़ की बात की है, लाइब्रेरीज़ की फुलफिलमेंट, लैब लैब फुलफिलमेंट की बात की है, मतलब लैब अलग अलग होने चाहिए, अपडेट्स होने चाहिए, अपग्रेड एटलीस्ट अपग्रेड करके तो रखिए। पुराना जो नाइनटीन नाइन्टीज़ में डाले वाले जो इक्विपमेंट्स आज भी वही इक्विपमेंट्स पड़े हैं लैब में। तो बच्चे की भलाई के लिए ही है जो भी है वो सेवनटीन पॉइंट्स में मेरे को ऐसा एक भी पॉइंट नहीं लगा जो बच्चे के अगेंस्ट में है या बच्चे का भला नहीं है जिसमें। सारे पॉइंट्स में बच्चे के भला के ही है। और वो एडमिनिस्ट्रेशन करना नहीं चाहता है तो एडमिनिस्ट्रेशन जाने की क्या कर रहा है, क्योंकि सेवनटीन पॉइंट्स में सबसे पहला पॉइंट है प्रोफेसर वाली पॉइंट।
मैं आपको बता दूँ फैक्ट है, मैं सा, सात साल से यहाँ हूँ, लगभग 2016 से यहाँ पढ़ रहा हूँ। 2016 से एक भी प्रोफेसर ने मैंने नहीं देखा ये कॉलेज में। प्रोफेसर छोड़िए, एसोसिएट प्रोफेसर मैंने नहीं देखा। एसोसिएट प्रोफेसर आते हैं कॉन्ट्रैक्ट में चले जाते हैं छः महीना में। सिर्फ असिस्टेंट प्रोफेसर से कॉलेज चलाते हैं और बाकी जो है गेस्ट लेक्चर से चलाते हैं। जो अभी जो फ्रेशर्स है, गेस्ट लेक्चर क्या है, ऐसे ट्रेनिंग लोग आते हैं, गेस्ट लेक्चर आते हैं, उन लोग पढ़ा के जाते हैं, उन लोग सारा सब्जेक्ट्स लेते हैं। मेरा अभी लास्ट सेमेस्टर के चारों चारों सब्जेक्ट गेस्ट लेक्चर लोग लिए। एक दो एक दो सब्जेक्ट, छः छः सब्जेक्ट होते हैं, दो सब्जेक्ट एपीस लोग लेते हैं जो असिस्टेंट प्रोफेसर लोग हैं और बाकी गेस्ट लेक्चर लोग लेते हैं। तो ये पॉइंट कौन सा बला की बात नहीं होती है, सब में बला की बात ही हुई है। और प्रोफेसर, बिना प्रोफेसर का कॉलेज कैसे चलता है?
सागर, एक आखिरी सवाल, आपने जैसे लैब की बात की, तो आपके हिसाब से अगर लैब में प्रॉपर फैसिलिटीज़ नहीं हैं तो जो पास आउट हुए हैं उन्होंने क्या सीखा होगा? अगर आपके हिसाब से अभी के बच्चे के लिए भी सीखने के लिए वहाँ पे कुछ नहीं है तो क्या सीख कर निकले हैं?
देखिए, मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि वहाँ सीखने के लिए है, वहाँ इक्विपमेंट्स है, वो इक्विपमेंट से भी सीख सकते हैं और इक्विपमेंट्स भी काफ़ी सारे। देखिए, मैं ये बोल रहा हूँ कि वो जो सेवनटीन पॉइंट्स है वो अपग्रेडेशन की बात करिए, लैब अपग्रेडेशन की बात करिए, लाइब्रेरियन लेके आने के लिए बोले, लाइब्रेरी को अपग्रेड करो, बुक्स नहीं आए, कितने सालों हो गए कोई बुक्स नहीं आए, बुक्स नहीं आए, फिर प्लस असिस्टेंट प्रोफेसर इक्विप करो करके बोले। ये सारे पॉइंट्स क्या करना चाहिए, तभी तो जाके बच्चे आगे जाके और भी अच्छे से पढ़ेंगे। बच्चे अभी ऐसा नहीं है कि पढ़ नहीं रहे। मैं भी डिप्लोमा किया, मैंने यहाँ से डिप्लोमा अच्छी तरीके से किया, अच्छी तरह से मेरा पढ़ाई वगैरह सब चल रहा था, लैब लैब्स वगैरह सब चल रहे थे। तो पौंडीचेरी जब पॉइंट्स रहते हैं तो उनको करने में क्या है वो चीज़ को, तो वो पॉइंट है। एक्चुअली यहाँ पे ऐसा बातचीत चलता है कि बच्चे यहाँ से कुछ सीख के नहीं जाते। बच्चे यहाँ सीख के तभी जाएंगे जब तक का कोई प्रॉपर टीचर ना हो, और यहाँ टीचर होते हैं गेस्ट लेक्चरर्स।
थैंक यू सागर, हमसे बात करने के लिए।